नमस्कार आप सभी को। जैसा कि आप सभी को पता है, गुरुग्राम और Hisar District Court की लिस्ट आउट हो चुकी है और इन कोर्ट्स में आपका इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में आपसे पूछे जाएंगे क्वेश्चन। जीके के मैं आपको पता है डाल चुका हूं। अब बारी है करंट अफेयर की। आज मैं आपको कराऊंगा करंट अफेयर। ये करंट अफेयर के क्वेश्चन आपके क्लर्क में भी, स्टेनो में भी और इंटरव्यू के दौरान भी पूछे जाएंगे और मैं वही कंटेंट लाता हूं जो आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है और जो पूछा जाता है। ये आप सब जानते हो, कमेंट में भी देख सकते हो, बच्चों से पूछे गए ये सवाल। तो आप सभी ध्यान दें, अच्छे से तैयारी करें। जो पढ़ेगा वो लगेगा, जिसके अंदर नॉलेज होगी। दस से बारह हजार लोग इंटरव्यू देंगे, सिर्फ वे लोग चुने जाएंगे जिनके अंदर काबिलियत होगी। चलते हैं करंट अफेयर की तरफ। और करंट अफेयर की तरफ जाने से पहले मैं आपको बता दूं, कुरुक्षेत्र और रोहतक की लिस्ट अभी आउट नहीं हुई है। जब आउट हो जाएगी तो मैं आपको बता दूंगा। ये क्वेश्चन करंट अफेयर के उसमें भी काम आएंगे। मैं आपको बता दूं, एक क्वेश्चन भी आपने जवाब नहीं दिया तो आप इंटरव्यू से बाहर हो। तो अच्छे से तैयारी करिए। और आपसे निवेदन है, आप लोग वीडियो तो बहुत सारे देखते हो, क्लास को अच्छे से समझते हो, लेकिन लाइक कोई नहीं करता है। लाइक भी कीजिए, मुझे मोटिवेशन मिलता है। ये चैनल सिर्फ आप लोगों के लिए है ताकि आप लोगों को नौकरी मिल सके। अगर आपको इस बात को मिलकर सुनकर खुशी मिली है तो आप जरूर लाइक करेंगे, बाकी आपकी मर्जी है भैया। और सब्सक्राइब भी करें ताकि आपके पास अपडेट आती रहे। चलते हैं करंट अफेयर की तरफ। तो अब मैं आपको बता दूं, सबसे पहले नंबर एक क्वेश्चन है आपका घाटा गांव। घाटा गांव, घाट गांव, ठीक है, घाटा गांव बनेगा पहला नगरवन। नगरवन, घाटा गांव बनेगा पहला नगरवन। कहां का? अब ये घाटा गांव है कहां? तो भैया ये गुरुग्राम में है। क्लियर? क्वेश्चन क्या बनेगा कि घाटा गांव कहां है? गुरुग्राम में। तो ये क्या बनेगा? नगरवन। नगरवन का क्या मतलब होता है? जिसमें पेड़ पौधे उगाए जाएंगे और अच्छी तरीके से हरियाली का प्रयोग किया जाएगा, जिससे वहां पर्यावरण को बढ़ावा मिल सके। ठीक है, इसके बाद आपका दूसरा क्वेश्चन है गुरुग्राम, याद रखें करंट अफेयर है, गुरुग्राम महानगर, गुरुग्राम महानगर कब बना? तो भैया ये बना दो हज़ार सत्रह में। आपसे पूछा जा सकता है फरीदाबाद, फरीदाबाद कब बना महानगर? 2018 में। इस तरीके से याद रख सकते हो। ध्यान रखें, पंचकुला, पंचकुला कब बना महानगर? तो आप बताएंगे पंचकुला बनाया जी 2021 में। तो आपसे पूछा जाएगा सोनीपत कब बना? ध्यान रखें सोनीपत 2023 में। सोनीपत बना महानगर 2023 में। ये करंट अफेयर है, इसको अच्छे से याद करें। गुरुग्राम महानगर कब बना? 2017। फरीदाबाद महानगर कब बना? 2018। पंचकुला 2021, सोनीपत 2023। इसके बाद पिंजौर के अंदर फिल्म सिटी, फिल्म सिटी बनेगी, कहां बनेगी? पिंजौर के अंदर। ठीक है भाई, पिंजौर के अंदर बनेगी। और कितने एकड़ में बनेगी? 60 एकड़ में बनेगी भैया। ठीक है, कम समय में बता रहा हूं मैं, कम समय। इसके बाद पैरा, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पैरा एशियन गेम्स, गेम्स में ध्वजा वाहक कौन बने? तो भैया इसका आंसर है अमित सरोहा। अमित सरोहा, अमित सरोहा बने। ये किस खेल से संबंधित हैं? Discus throw, discus throw. Para Asian games में ध्वजावाहक कौन बने? अमित सरोहा, डिस्कस थ्रो। ठीक है, इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है सरस मेला। सरस मेला कहां लग, कहां लगा था भैया? गुरुग्राम में लगा था। गुरुग्राम कब लगा, कब से कब तक लगा? 9 अप्रैल से 20 अप्रैल। ठीक है, इसके बाद दूसरा क्वेश्चन है आपका, अरावली पहाड़ी में वन्यजीव सफारी पार्क बनेगा भैया। अरावली पहाड़ी में वन्य जीव सफारी पार्क बनेगा। ये कहां है अरावली पहाड़ी? ये भैया फरीदाबाद में। ठीक है, इसके बाद आपका थर्ड क्वेश्चन है, अगर मान के चलो आप सड़क पे जा रहे हो और सड़क पे आप टक्कर हो जाती है, भगवान ना करे ऐसा हो, सड़क पर आपको कोई पशु टक्कर मार दे और मृत्यु होने पर होने पर हरियाणा सरकार पांच लाख रुपए देगी भैया। कितने रुपए? पांच लाख। इसके बाद पांच लाख देगी और बेटियों के कन्यादान पर तीन बेटी, तीन बेटियों के कन्यादान पर, तीन बेटियों के कन्यादान पर आपको दिए जाएंगे भैया इक्यावन हजार रुपए। किसके द्वारा? हरियाणा सरकार के द्वारा। एक क्वेश्चन करंट अफेयर का मैंने आपको पहले करा दिया था, वो क्या था? अंत्योदय श्रमिक योजना, अंत्योदय श्रमिक योजना, अंत्योदय श्रमिक योजना में आपको दस रुपए में भोजन मिलेगा भैया, दस रुपए में भरपेट भोजन मिलेगा, ठीक है। अच्छा, कोई दुर्घटना में एक्सीडेंट हो जाता है तो ध्यान रखें, अगर आप किसी का एक्सीडेंट हो गया दुर्घटना में, दुर्घटना में एक्सीडेंट, दुर्घटना में एक्सीडेंट हो जाता है और आपके हाथ या पैर खराब हो जाते हैं, खराब है तो आपको सत्ताईस सौ पचास या तीन हजार, अब तीन हजार कर दिए, पेंशन मिलेगी भैया, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, है चालीस से साठ साल के जो लोग हैं जिनकी शादी नहीं हुई, शादी नहीं हुई, उनको भी तीन हजार पेंशन मिलेगी भैया, ठीक है। थर्ड, चालीस से साठ साल के जो लोग हैं जिनकी पत्नी मर गई है, विधुर बोलते हैं जिनको, उनको भी तीन हजार की पेंशन मिलेगी भैया, ठीक है। इसके बाद मैं आपको बता दूं सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपसे पूछे जाएंगे एक सेकंड के लिए बस। एशियन गेम, एशियन गेम्स, इसको रट लीजिए क्वेश्चन को। स्वर्ण यानी कि गोल्ड, स्वर्ण के लिए मिलेंगे आपको तीन करोड़, ठीक है। एशियन गेम्स में स्वर्ण प्राप्त करने पर तीन करोड़, रजत प्राप्त करने पर आपको मिलेंगे एक पॉइंट पांच करोड़, और कांस्य पदक, कांस्य प्राप्त करने पर आपको मिलेंगे पिछहत्तर लाख। और जिसने खेल में हिस्सा लिया भाग लेने पर, भाग लेने पर उसको मिलेंगे भैया भाग लेने पर साढ़े सात लाख रुपए। ठीक है, साढ़े सात लाख भाग लेने पर। तो ये है। अब आ जाते हैं रोहतक के ऊपर। मैं आपको बता दूं रोहतक की, रोहतक की लिस्ट आने वाली है कभी भी, तो ये रोहतक जीके का बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको दिमाग में उतार लीजिए। रोहतक का क्या है? रोहतक का लिथियम, लिथियम बैटरी का हब बनेगा अब, हब यानी कि लिथियम बैटरी का उत्पादन कहां पे होगा भैया? रोहतक में। ठीक है, दूसरा क्या है रोहतक से रिलेटेड ही, काला पीलिया, काला पीलिया, काला पीलिया सेंटर कहां बनेगा भैया? सबको बताया रोहतक, रोहतक के बारे में बात हो रही तो रोहतक चलो लिख देता हूं। ठीक है, इसके बाद मैं आपको बता दूं हरियाणा पुलिस द्वारा, हरियाणा पुलिस, मैं जल्दी जल्दी लिख रहा हूं ताकि कम समय लगे और जल्दी से आप सीख पाएं। हरियाणा पुलिस द्वारा साइबर सप्ताह कब बना, कब बनाया, कब बनाया गया? तो भैया ये बनाया गया किस महीने में? अक्टूबर महीने में बनाया गया, अक्टूबर महीने में। ठीक है, डेट नहीं है इसकी, लेकिन अक्टूबर महीने में मनाया गया। ठीक है, इसके बाद सबसे बेहतरीन क्वेश्चन है, मान्यता प्राप्त, मान्यता प्राप्त पत्रकार को, पत्रकारों को पहले मिलती थी भैया, पहले मिलती थी पेंशन कितनी? दस हजार, और अब मिलेगी जो बढ़ा दी गई है वो पंद्रह हजार कर दी भैया, पंद्रह हजार। ठीक है, पंद्रह हजार पेंशन मिलेगी पत्रकारों को, मौज कर दी हरियाणा सरकार ने, जय हो खट्टर बाबा की। अच्छा जी, ये इसके बाद आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये सूरजकुंड मेला चल रहा है भैया फिलहाल, सूरजकुंड मेला, मेला 2024, ठीक है, सूरजकुंड मेला 2024, तो इसका उद्घाटन किसने किया? इसका उद्घाटन किया भैया द्रौपदी मुर्मू जी ने। ठीक है, अब 2023 की बात करते हैं। 2023 में सूरजकुंड मेले में 2023 में सूरजकुंड मेले में दिवाली मेले का आयोजन किया गया पहली बार। ठीक है, आई होप आप अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे और तैयारी करेंगे, तभी आपको जॉब मिलेगी। इसके बाद आपके लिए बता दूं, हरियाणा का, हरियाणा में सबसे ज्यादा किसानों को किस चीज में पैसा प्राप्त हुआ? दुग्ध, दुग्ध उत्पादन में सबसे ज्यादा पैसा प्राप्त हुआ। ठीक है, अब हमारे हरियाणा के किसानों ने कितना उत्पादन किया दूध का? दूध उत्पादन, ये 2023 की रिपोर्ट है भैया, ग्यारह दो सौ तिरासी पॉइंट पचपन मीट्रिक टन दूध उत्पादन किया भैया। ठीक, अब इसके बाद मैं आपको बता दूं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पुलिस। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम में आता है। पुलिस शहीदी दिवस कब बनता है भैया? 10 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ। पुलिस शहीदी दिवस कब मनाया जाता है? 10 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ। हरियाणा में कितने रेलवे स्टेशन का पुनः निर्माण होगा? पंद्रह भैया। हरियाणा के कितने? पंद्रह, पंद्रह स्टेशन प्रधानमंत्री योजना के तहत। इसके बाद 400 पैक हाउस किस देश के सहयोग से बनेंगे? किस देश के सहयोग से? जापान के। पैक हाउस क्या होते हैं? जिसमें किसान अपनी सब्जी वगैरह, फल वगैरह रख लेते हैं, वे पैक हाउस बनाएंगे जिससे वे फल या सब्जी खराब ना हो। इसके बाद आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है श्रमिक, श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है भैया? श्रमिक दिवस मनाया जाता है आपका 17 सितंबर को। ठीक है, स-, श्रमिक दिवस 17 सितंबर। और अंबाला की लिस्ट आने वाली है और अंबाला का अभी क्वेश्चन करवा रहा हूं मैं, देख लीजिए अंबाला, ये सबके लिए काम आएंगे। अंबाला, अंबाला शहर में बनेगा, अंबाला शहर में बनेगा इंटीग्रेटेड Integrated command command centre. ठीक है भैया। इसके बाद बेहतरीन क्वेश्चन है हमारे खट्टर साहब ने, खट्टर, खट्टर साहब ने किस शहर में, किस शहर में 15 अगस्त 2023 को झंडा फहराया? तो भैया फतेहाबाद। याद कर लेना इस क्वेश्चन को। और ये क्वेश्चन आप सभी के लिए, ये आपको कमेंट बॉक्स में करना है, ठीक है। हर घर तिरंगा अभियान कब से कब तक चला, ये आपको कमेंट बॉक्स में करना है भैया, कमेंट करना है इसका, ठीक है। मैं मानूँगा कि आप लोग कितना पढ़ रहे हो, ठीक है। अच्छा, हरियाणा को, को शत प्रतिशत साक्षर बनाने के लिए कौन सा अभियान, अभियान चलाया जा रहा है? बताओ भैया आप सभी। मैं बता देता हूं, आप लोग तो खैर क्या बता पाओगे। उल्लास, उल्लास प्रोजेक्ट, उल्लास प्रोजेक्ट कहेंगे। इसमें हर व्यक्ति को पढ़ाई, पढ़ाई करवाने की कोशिश की जा रही है जिससे सब लोग पढ़ सकें। उस प्रोजेक्ट का नाम क्या है? उल्लास प्रोजेक्ट। इसको पूछ सकते हैं जज साहब, आपके किसी भी एग्जाम में आ सकता है ये क्वेश्चन, आप देख सकते हो, ठीक है। खट्टर साहब ने किस देश, किस शहर में फहराया? फतेहाबाद में, अंबाला शहर में इंटीग्रेटेड, ठीक है। इस तरीके से आप इन क्वेश्चनों को याद कर लीजिए। इसके बाद ज्यादा क्वेश्चन नहीं बचे हैं, दो क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन और बचे हैं, बस यही क्वेश्चन है। हाँ, तो I hope सबको अच्छे से जानकारी मिल गई होगी। कमेंट करें, किसी का कोई डाउट हो तो डाउट पर आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है।
और आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है, प्लीज जब मैं आपके लिए आपकी जॉब प्राप्त करवाने के लिए इतनी कोशिश कर रहा हूं तो प्लीज जरूर लाइक करें एक, मुझे आपके एक लाइक की जरूरत है। और जिन लोगों को नौकरी से संबंधित जानकारी पानी है, सब चीज के संबंधित, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपके पास जानकारी मिल आपको जान, आपके पास जानकारी आ सके। मैं नौकरियों से संबंधित बताता हूं, इंटरव्यू संबंधित बताता हूं, जीके के क्वेश्चन अब आपके सामने करा रहा हूं और हर चीज की जानकारी देता हूं, जिससे आप लोग सफल बन सकें। और मेरा चैनल सिर्फ गरीब लोगों को समर्पित है, मीडियम क्लास के लोगों को नौकरी दिलाने का लक्ष्य मैंने लिया हुआ है, बाकी आपकी मर्जी। अब बस आपको मेरा साथ देना है। आप मेरा साथ कैसे दे सकते हो? इस वीडियो को लाइक करके, जिससे मुझे मोटिवेशन मिल सके, जिससे मुझे प्रोत्साहन मिल सके कि हाँ मैं गरीबों के लिए, मीडियम क्लास फैमिली के लिए बढ़ चढ़कर काम करूं। तो आप सभी मेरा साथ दें और अच्छी नौकरी प्राप्त करने में मैं आपका योगदान साथ दूंगा और योगदान प्राप्त प्रदान करूंगा आप सभी को। और मैंने आप सभी को अपना पर्सनल नंबर दिया हुआ है, आप सभी भी, मैं हर चीज में आपके साथ हूं, बस आप जरूर लाइक करें जिससे मुझे मोटिवेशन मिल सके और सब्सक्राइब भी कर लें। और मैं, मैंने सारे वीडियोस के लिंक डाले हुए हैं अपने वीडियोस में और आप उनको देख सकते हो। और इस वीडियो को अच्छे से कई बार पढ़ें, ज्यादा से ज्यादा बार पढ़ें, ठीक है। और इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप पर, इंस्टा पर, फेसबुक पर जरूर शेयर करें, जिससे सबके पास नॉलेज पहुंच सके। और ध्यान रखें प्लीज, कर भला तो हो भला, सबका भला कीजिए। आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है। और प्लीज सभी को, सभी की मदद कीजिए। मैं तो ये चाहूंगा, जैसे मैं कर रहा हूं आप सभी की, आप सभी भी मदद कीजिए। और लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलें। नमस्कार।